कोरोना कहर, शायद आप अभी भूले भी नहीं होंगे जी हाँ, एक बार फिर कोरोना तबाही मचाने आ चुका है यानि कोरोना की तीसरी लहर आपके दर्वाजे पर दस्तक दे रही है चीन में कोरोना प्रतिबंदों में धील के बाद यहां संक्रमन की रफ्तार तेजी से बढ़ रही है जीरो कोविट पॉलिसी खतम होने के बाद केसिज में भारी जाफा हो रहा है हालाद इतने गंभीर हैं कि हस्पतालों में ना बेड मिल रहे हैं ना दवाई मिल रही हैं जहां भे मिल रहा है तो वो है लंबी-लंबी लाईने बिजिंग में तो हालाद इतने बत्तर हो चुके हैं कि अंतिम संसकार के लिए वेटिंग 2000 तक पहुँच गई है एक्सपोर्ट्स का कहना है कि चीन में कोरोना केस दिन प्रते दिन नहीं बलकि घंटों में दोगुने हो रहे हैं अमेरिकी साइंटिस्ट और महामारी विशेशग्य एरिक फेगल दिंग ने सोशल मीडिया पर चीन के जोकाने वाले वीडियोज शेयर किये इनमें अस्पतालों में शमशानों और मेडिकल स्टोर्स के चिंता जनक हाला दिखाई पड़ रहे हैं उन्होंने कोरोना पर बड़ी चेतावनी देते हुए कहा कि 90 दिन में चीन की 60% आबादी और दुनिया के 10% लोग कोरोना से संक्रमित होंगे जिसे करीब 10 लाख मोतों की आशनका है हाला कि भारत में खत्रा बहुत कम है क्योंकि यहां वैक्सिनीशन के 3 राउंड हो चुके हैं लेकिन फिर भी सतर्क रहने की बहुत आवशक्ता है क्योंकि जो बारिश पहले पाल बांधले वो जीत में रहती है